प्रॉपर स्टेप्स है, दोनों students के स्टेप्स मिल रहे हैं, आप देख रहे हो आराम से, इनके स्टेप्स मिल रहे हैं, इनके इनके स्टेप्स मिल रहे हैं। तो यहाँ पर एक लाइन के अंदर, सीक्वेंस के अंदर और प्रॉपर स्टेप्स सिखाए जाते हैं। आप सभी students को मेरा नमस्कार, आप सभी students का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। और प्रॉपर ट्रिक्स एंड टेक्निक्स द्वारा प्रॉपर गाइडेंस में अगर physical तैयारी करना चाहते हैं तो आप सभी students जुड़ सकते हैं। मैं आप सभी students को बताऊंगा कि physical guruji यानी मेरे द्वारा किस तरह से physical तैयारी करवाई जाती है, एक्सरसाइज की किस तरह से इंपॉर्टेंस होती है, किस तरह से ग्रुप में रनिंग करवाई जाती है और मेरे द्वारा physical तैयारी करने से आपको क्या-क्या बेनिफिट होंगे और क्या डिफरेंस है बाकी अकेडमीज के वजह से, बाकी अकेडमी के अंदर और मेरे अंदर या मेरी training के अंदर क्या डिफरेंस है, पूरा विस्तार से समझाऊंगा। आप सभी students लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। सबसे बड़ी चीज तो आप सभी स्टूडेंट्स देख रहे हैं, जैसे सभी students एक लाइन के अंदर, एक ग्रुप के अंदर प्रॉपर रनिंग कर रहे हैं। अब इसमें दिक्कत क्या आती है कि students जहां पर आप ग्रुप में रनिंग नहीं करोगे और अलग-अलग रनिंग करोगे तो फिर आपको प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि यहाँ पर आपके आगे एक स्टूडेंट दौड़ रहा होता है तो आपको उसी के स्टेप फॉलो करने होते हैं और इससे आपको क्या थकान महसूस नहीं होती। जबकि बाकी जगह क्या होता है कि झुंड में दौड़ा जाता है, तो झुंड में दौड़ने से कोई बेनिफिट ही नहीं होता। अब आप देख रहे हैं सभी students के प्रॉपर स्टेप्स हैं, दोनों students के स्टेप्स मिल रहे हैं, आप देख रहे हो आराम से, इनके स्टेप्स मिल रहे हैं, इनके इनके स्टेप्स मिल रहे हैं। तो यहाँ पर एक लाइन के अंदर, सीक्वेंस के अंदर और प्रॉपर स्टेप्स सिखाए जाते हैं कि आपको किस तरह से रनिंग करनी है, किस तरह से आपको स्टेप्स यूज करने हैं। और अगर आप इस तरह से ग्रुप में रनिंग करते हो, एक लाइन के अंदर रनिंग करते हो, तो आपकी रनिंग में कंफर्म इंप्रूवमेंट होता है। अब इसके अंदर चाहे आपका किसी भी चीज़ का physical हो, चाहे Delhi police का हो, Delhi police का हो, चाहे आपका Delhi police head constable का हो, चाहे आपका cpo का हो, चाहे आपका rpf का हो, चाहे आपका fireman का हो, चाहे railwaygroupd का, railwaygroupd का। एंड फाइनली आप ले सकते हो इसमें railwaygroupd के अलावा अभी जो physical चल रहा है आपका, Delhi police का अटैच कर दिया मैंने, Delhi police head constable, cpo, rpf, fireman और railwaygroupd। तो ये सभी फिजिकल्स क्या एवरेज लगभग सेम ही physical है। सबसे ज्यादा जरूरत होती है आप स्टार्टिंग के अंदर अपनी स्ट्रेंथ डेवलप करें। मैंने आपको रनिंग का तरीका बता दिया, उसके बाद एक्सरसाइज करवाई जाती है, जैसे प्लैंक एक्सरसाइज है, इससे आपका पेट के जो वेट अधिक होता है, वेट लॉस किया जाता है। ये स्ट्रेंथ के लिए है, लेग्स की स्ट्रेंथ के लिए है। एक्सरसाइज आप आराम से देख रहे हो। तो इन सभी physical, चाहे कोई सा भी physical हो, सबके अंदर ये एक्सरसाइज तो जरूरी है। चाहे आपकी पेट की ले लो, चाहे आपके लेग्स की ले लो, थाइज वर्कआउट हो गया। अब इसके बाद में आप देख रहे हो बिल्कुल रिलैक्स वर्कआउट है ये। इसके बाद में जंपिंग का वर्कआउट हो गया, ये आपके फुट की स्ट्रेंथ के लिए जो आपको मेन इंपॉर्टेंट होता है। तो आप सभी students को बताना चाह रहा हूं कि आप बिल्कुल भी गुमराह न हुए। अगर किसी भी students को इनमें से किसी भी physical प्रिपरेशन करनी है तो आप सभी students आके मुझसे जुड़ सकते हैं। मैं बिल्कुल प्रॉपर ट्रिक्स एंड टेक्निक्स के द्वारा physical तैयारी कराता हूं। मैंने कहीं कहीं देखा है कि students को जो मेनली नॉर्मल जो Delhi police की तैयारी कर रहे हैं, जो fireman की तैयारी कर रहे हैं, उन students को भी टायर बांध बांध दौड़ा जाता है, पीछे टायर लगा दिया फिर रनिंग कर रहे हैं। यार आप स्पोर्ट्स एथलीट की तारीफ थोड़ी कर रहे हैं, आपको नेशनल चैंपियनशिप में थोड़ी जा रहे हैं।
हैं? आप तो ऐसे तरीके से ओलंपिक में थोड़ी खेल रहे हो आप। आपने कभी लाइफ में कोई इवेंट किया ही नहीं, आपने कभी रनिंग करी नहीं और आपने टायर लगा के दौड़ना स्टार्ट कर दिया। आपके लिए जरूरी होती है स्टार्टिंग में आप इस तरह की एक्सरसाइज करें जिससे आपके इंजरीज भी ना हो, आपका बॉडी की स्ट्रेंथ भी डेवलप हो और सारी चीज एक साथ एक फ्लो के अंदर चलती है। स्टार्टिंग में टायर लगा दिया, उससे आपके क्या जो बॉडी पेन चालू हो जाता है, मसल्स पेन चालू हो जाता है, और जो आपका नॉर्मल सा जो इवेंट है, जो कोई भी स्टूडेंट बिल्कुल सिंपल सी ट्रिक्स एंड टेक्निक्स द्वारा कर सकता है, मात्र एक, एक महीने की physical से कर सकता है, वो इवेंट आप क्लियर नहीं कर पाते और आप फेल हो जाते हो और physical से बाहर हो जाते हो। आप सभी स्टूडेंट एक चीज बताना चाहूंगा, ये जो वर्कआउट चल रहा है मेनली ओनली वन आवर का होता है, फिर हाफ आवर आपके इवेंट्स रखे जाते हैं। उसमें चाहे आपका लॉन्ग जंप का हो, चाहे आपका वेट लिफ्ट का हो, चाहे fireman लिफ्ट का हो, चाहे आपका हाई जंप हो, चाहे कोई सा भी इवेंट हो, आधे घंटे वो इवेंट रखे जाते हैं और एक घंटे आपके एक्सरसाइज, प्रॉपर एक्सरसाइज कराई जाती है। वो fifteen to twenty minute, fifteen to twenty minute की आपकी रनिंग होती है। इस तरह से प्रॉपर मेरा physical कराने का तरीका होता है। और एक बार जो भी students को अगर विश्वास नहीं है, आप सभी students एक बार आके ज्वाइन कर सकते हैं। एक बार आप अगर दो तीन दिन अगर क्लास लोगे तो आपको खुद को विश्वास होगा कि इस तरह से प्रॉपर तैयारी कराई जाती है। बाकी मैं देखता हूँ स्टूडेंट जैसे मुझे बोलते हैं, सर हमारे वहां पर तो दो दो घंटे तीन तीन घंटे तैयारी कराते हैं, थ्री आवर, तीन तीन घंटे जरूरत नहीं है आपको। अभी जरूरत है आप ये जो वक्त है ना ये पढ़ाई पे लगाएं। आपको ओनली मैं विश्वास दिलाता हूँ, जो भी students आके मुझे ज्वाइन करेंगे ओनली वन एंड हाफ आवर का आपका physical क्लास होगी। और इसके अंदर आप चाहे कोई सा भी physical हो, चाहे आपका railwaygroupd का physical हो, चाहे आपका delhi police head constable का, cpo का, Delhi police का, sscgd का, rpf का, सभी physical पास कराने का मैं पूरा विश्वास दिलाता हूँ। आपको अगर students को विश्वास नहीं होता, आप students के feedback भी देख सकते हैं। अब जो मेरी प्लेलिस्ट है यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट देखिएगा आप, उसमें जाके फाइनल सिलेक्टेड students हैं उनका भी feedback देख सकते हैं और सभी students का feedback मिलेगा आपको। तो इस चीज का आप खासकर सभी स्टूडेंट ध्यान रखें और इसे ध्यान में रखते हुए आप सभी students आके जुड़ सकते हैं। अभी फिलहाल railwaygroupd का बैच चल रहा है, fireman का बैच चल रहा है और delhi police head constable के students भी आ रहे हैं। cpo के जो एग्जाम है वो नौ तारीख से स्टार्ट हो रहे हैं, तो cpo के students के जैसे एग्जाम खत्म हो जाएंगे वो students भी आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप सभी students को मैं चाहता हूं कि मैं जो तैयारी करवा रहा हूँ, मैं प्रॉपर ये नहीं कर रहा हूँ सिर्फ railwaygroupd का बैच चल रहा हूँ या सिर्फ cpo का बैच चल रहा हूँ, मैं तैयारी करा रहा हूँ students जो बिल्कुल वीक है, जिनका बिल्कुल भी स्टेमिना नहीं है, बिल्कुल भी स्ट्रेंथ नहीं है, उन सभी स्टूडेंट को चाहे किसी भी चीज का physical हो, मैं एक ही ग्रुप के अंदर एक साथ physical कराने का विश्वास रखता हूँ। बस जरूरत है कि आप सभी students मुझ पर विश्वास कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। सिर्फ मात्र एक महीने की आप क्लास ज्वाइन कीजिए, एक महीने की क्लास में विश्वास दिलाता हूँ, आप आराम से अपना physical क्लियर कर लेंगे। अभी आप सभी स्टूडेंट सोच रहे होंगे सर हमारा Delhi police का तो physical है ही नहीं, हम तैयारी क्यों करें, हमारा sscgd का तो अभी एग्जाम ही नहीं लगा। तो एक सबसे इंपॉर्टेंट बात आप सभी students को और बताऊंगा मैं कि अगर आप जैसे आप मान लो कि क्लास लेते हैं आठ बजे से कोचिंग स्टार्ट होती है आपकी, अगर उससे पहले मात्र अगर वन आवर डेली अगर आप physical देंगे तो आपकी लर्निंग पावर भी इंक्रीज होगी।
आपकी याद रखने की क्षमता बढ़ेगी आपकी, और आपको जितना आप जैसे छः छः घंटे पढ़ाई कर रहे हो तो मात्र चार घंटे के अंदर भी आप आराम से अच्छी पढ़ाई कर सकते हो। आपका माइंड फ्रेश रहेगा, आपकी बॉडी फ्रेश रहेगी, तो वो काफी चीजें सही रहती है। और physical तो हमको करना चाहिए, ये तो सभी बोलते हैं, योगा वगैरह जो भी हुआ, तो ये चीज आपको करनी चाहिए। और सबसे बड़ी चीज आपके पास प्लस पॉइंट ये रहेगा कि आपके दिमाग में एक चीज क्लियर रहेगी कि यार हम तो physical तो पास कर ही रहे हैं, उसकी आपके दिमाग में टेंशन रहेगी नहीं और आप आराम से अपना physical क्लियर कर सकते हो। बस जरूरत है छोटा सा विश्वास करने की, आपको ओनली मॉर्निंग वन आवर देना है, बिल्कुल नॉर्मल वर्कआउट होगा, बिल्कुल भी आपकी बॉडी थकेगी नहीं। और उसके साथ में आप Delhi police के पेपर की भी तैयारी कर सकते हो, चाहे आपकी rpf की तो अभी तक वैकेंसी भी नहीं आई है, उसकी भी आप physical तैयारी कर सकते हो। क्योंकि मैंने देखा है जो रिजल्ट रहता है वो ये रहता है, सौ में से हंड्रेड में से ओनली थर्टी परसेंट स्टूडेंट पास होते हैं physical में, हंड्रेड में से ओनली थर्टी परसेंट ये रेशियो रहता है rpf का, Delhi police का, Delhi police head constable का, cpo का। चाहे आप पैसे के students के feedback उठा के देख लीजिएगा, यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा, लास्ट ईयर की जो वैकेंसी थी उसमें उठा के देख लीजिएगा, ओनली सौ में से तीस बच्चे पास होते हैं। तो ये बहुत बड़ा रेशियो है। तो इस, इस बात को ध्यान में रखते हुए आप सभी स्टूडेंट्स जल्दी से जल्दी आगे ज्वाइन कीजिए और अपनी physical तैयारी स्टार्ट कर दीजिए।